नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel JARDHARI CLASSES में। दोस्तों uksssc ने आज यहाँ पे उत्तराखंड पुलिस कांस्टेबल की भर्ती जारी कर दी है और 2000 पदों पर दोस्तों आयोग ने विज्ञापन जारी किया है। तो जो अभ्यर्थी पुलिस कांस्टेबल भर्ती की इंतज़ार कर रहे थे उनके लिए काफ़ी बड़ी खुशखबरी है दोस्तों। यहाँ पे जानेंगे दोस्तों इस वीडियो में डिटेल्स में कौन-कौन अभ्यर्थी इसके लिए एलिजिबल हैं, आयु सीमा का जो क्राइटेरिया है वो क्या है और इसका एग्जाम पैटर्न और सिलेबस क्या होने वाला है, फिजिकल एग्जाम के बारे में जानेंगे। संपूर्ण डिटेल्स जो भी महत्वपूर्ण जानकारी दोस्तों इस विज्ञापन के बारे में सभी हम इस वीडियो में कवर करने वाले हैं। तो विज्ञापन यहाँ पे आप देख सकते हैं, चयन हेतु विज्ञापन uksssc के द्वारा उत्तराखंड पुलिस विभाग के अंतर्गत समूह के आरक्षी जनपदीय पुलिस पुरुष तथा आरक्षी पीएससी आईआरबी पुरुष के रिक्त पदों पर चयन हेतु विज्ञापन। विज्ञापन प्रकाशन की तिथि 30 अक्टूबर 2024 आज ये विज्ञापन जारी हुआ है और ऑनलाइन आवेदन आप कर सकेंगे 8 नवंबर 2024 से। ऑनलाइन आवेदन की अंतिम तिथि है 29 नवंबर 2024 और लिखित परीक्षा की जो अंतिम, जो यहाँ पे अनुमानित तिथि है वो है 15 जून 2025 तक इसका लिखित एग्जाम होने की संभावना है। यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों आप कुल 2000 पदों पर यह विज्ञापन जारी हुआ है, कुल पद हैं 2000। अब यहाँ पे देखो ये यहाँ पे, आ, श्रेणी वाइज कैटेगरी वाइज यहाँ पे इन्होंने, आ, दिया गया है, इसमें कुल पद है यहाँ पे 2000। अब जानेंगे कौन कौन अभ्यर्थी इसके लिए एलिजिबल हैं। तो वेतनमान आप देख सकते हैं इक्कीस हज़ार सात सौ से लेकर 69 और आयु सीमा यहाँ पे दोस्तों इस बार 18 से 22 वर्ष यहाँ पे विज्ञापन में दी गई है आयोग के द्वारा। 18 वर्ष से 22 वर्ष तक यहाँ पे आयु सीमा का जो क्राइटेरिया है, जो यहाँ पे मांगा है आयोग ने, वो 18 से 22 वर्ष यहाँ पे की गई है आयु सीमा। बाकी जो कैटेगरी वाइज, जो श्रेणी वाइज जो आयु सीमा में छूट दी जाती है उन अभ्यर्थियों को जरूर यहाँ पे छूट दी जाएगी, लेकिन आयु सीमा जो सामान्य अभ्यर्थियों के लिए 18 से 22 वर्ष तक यहाँ पे। शैक्षिक अर्हता है तो अनिवार्य जो शैक्षिक अर्हता है वो है उत्तराखंड विद्यालय शिक्षा परिषद रामनगर नैनीताल द्वारा मान्यता मान्य इंटरमीडिएट परीक्षा उत्तीर्ण या उसके समकक्ष अर्हता होनी चाहिए। यानी इंटरमीडिएट ट्वेल्थ पास इंटरमीडिएट जो अभ्यर्थी हैं जिन्होंने इंटर कर रखा है वो इसके लिए एलिजिबल हैं। अधिमानी अर्हता क्या है, अन्य बातों के समान होने पर ऐसे अभ्यर्थियों को सीधी भर्ती के मामले में अधिमान दिया जाएगा। तो यदि आपके पास ये अर्हताएं भी हैं तो आप जरूर लगाएं फॉर्म भरते टाइम। प्रादेशिक सेना में 2 वर्ष की न्यूनतम आयु तक सेवा की हो और एनसीसी बी प्रमाण पत्र प्राप्त किया हो। उसके बाद यहाँ पे देखो, अब देखो शारीरिक मानक जो परीक्षण है तो ऊंचाई होनी चाहिए सामान्य एंड अन्य पिछड़ा वर्ग तथा एससी अभ्यर्थियों के लिए एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर, अनुसूचित जाति अभ्यर्थियों के लिए न्यूनतम एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर, पर्वतीय क्षेत्र के अभ्यर्थियों के लिए न्यूनतम 160 सेंटीमीटर है और अनुसूचित जनजाति के अभ्यर्थियों के लिए न्यूनतम एक सौ सत्तावन दशमलव पचास सेंटीमीटर। सीने की माप भी यहाँ पे दी गई है। सामान्य ओबीसी और एससी अभ्यर्थियों के लिए बिना फुलाए अठारह दशमलव आठ सेंटीमीटर, फुलाने पर तिरासी दशमलव आठ सेंटीमीटर। पर्वतीय क्षेत्र अनुसूचित जनजाति के अभ्यर्थियों के लिए छिहत्तर और यहाँ पे फुलाने पर इक्यासी यहाँ पे दी गई है। पाँच सेंटीमीटर का फुलाव आवश्यक है, यहाँ पे ये भी बताया गया है। तो पाँच सेंटीमीटर का फुलाव यहाँ पे होना जरूरी है। अब देखो शारीरिक दक्षता परीक्षण तो जैसे पिछली बार हुआ था लगभग वही है। क्रिकेट बॉल थ्रो यहाँ पे अंक दिए गए हैं। बीस अंक का लंबी कूद बीस अंक की है, चिनिंग अप है, बैठक है, दंड है, दौड़ है। शारीरिक दक्षता परीक्षा में सफल अभ्यर्थियों को लिखित प्रतियोगी परीक्षा में सम्मिलित किया जाएगा। तो जो इसमें सफल होंगे फ़िज़िकल एग्ज़ाम में, वही लिखित परीक्षा में बैठ पाएँगे। उसके बाद यहाँ पे देखेंगे अगर लिखित परीक्षा का पाठ्यक्रम देखो, यहाँ पे सौ अंकों का एग्ज़ाम होगा दोस्तों, और इसके लिए आपके लिए जल्द ही यहाँ पे सीरीज़ भी शुरू की जाएगी। और इसमें उत्तराखंड जीके तो ज़रूर पहुँच जाता है, करंट अफेयर और रीजनिंग। तो यदि आपको उत्तराखंड पुलिस कांस्टेबल के लिए नोट्स चाहिए तो लिंक आपको मिल जाएगा वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। वहाँ पर आपको हिंदी, उत्तराखंड जी के कंप्लीट नोट्स, रीजनिंग के प्रैक्टिस सेट भी प्रोवाइड किए जाएँ। तो लिंक दोस्तों आपको मिल जाएगा वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। उस पर अगर हम नीचे देखें यहाँ पे एज लिमिट देखो, यहाँ पे आयु गणना की निस्सायक तिथि है एक जुलाई 2024 को। ये आयु गणना की क्या है, निस्सायक तिथि है यहाँ पे। शुल्क की बात करें तो जनरल अभ्यर्थियों के लिए और ओबीसी अभ्यर्थियों के लिए तीन सौ रुपये यहाँ पे शुल्क है। एस सी, एस टी और ई डब्ल्यू एस अभ्यर्थियों के लिए डेढ़ सौ रुपये यहाँ पे शुल्क मांगा गया है। और जो अनाथ अभ्यर्थी हैं उन्हें यहाँ पे किसी भी प्रकार का शुल्क नहीं देना पड़ेगा। बाकी दोस्तों ये विज्ञापन मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में पीडीएफ दे दूँगा इसकी, या आप ऑफिशियल वेबसाइट uksssc पे विजिट कर सकते हैं और वहाँ पर भी आपको विज्ञापन के बारे में संपूर्ण जानकारी दी गई है। ये इसका सिलेबस भी दिया गया है दोस्तों, सामान्य हिंदी 20 नंबर की। सिलेबस के बारे में हम थोड़ा डिफरेंस थोड़ा चर्चा करेंगे अलग वीडियो में। दूसरी वीडियो में सिलेबस के बारे में डिटेल्स यहाँ पे आपके सामने मैं सिलेबस पर वीडियो ले आऊँगा, किस प्रकार आपको इसकी स्ट्रेटजी बनानी है, अभी से आपको अपनी तैयारी कैसे सुचारू रूप से जारी करनी है। और 40 नंबर का यहाँ पे सामान्य ज्ञान सामान्य अध्ययन है, इसमें आपका रीजनिंग भी आ जाता है और लगभग सात से आठ नंबर का अच्छा स्कोरिंग सब्जेक्ट है दोस्तों रीजनिंग। और उसके बाद यहाँ पे देखो ये हिस्ट्री है, जो यहाँ पे भूगोल भी है, पॉलिटी भी है। तो कंप्लीट वही सिलेबस है जो इंटरमीडिएट स्तर के जो एग्ज़ाम होते हैं आयु के, उसी स्तर का यहाँ पे सिलेबस है। और एक बार आपको पिछला पेपर जरूर देखना है, यदि आपको पुलिस कांस्टेबल का पिछला पेपर चाहिए, प्रीवियस ईयर पेपर चाहिए, तो लिंक आपको मिल जाएगा वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। करंट अफेयर यहाँ पे देखो, राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय महत्व की समसामयिक घटनाएँ और उत्तराखंड से संबंधित जानकारी, चालीस अंक है। तो चालीस नंबर का जीएस है, चालीस नंबर का उत्तराखंड जीके है, और जो जीएस है चालीस नंबर का उसमें रीजनिंग भी है सात से आठ नंबर की और बीस नंबर की हिंदी। तो इस प्रकार इसका एग्जाम पैटर्न भी मैंने आपको बता दिया है और सिलेबस के बारे में पृथक रूप से हम यहाँ पे डिटेल्स में चर्चा करेंगे। तो उम्मीद करते हैं दोस्तों आपको यहाँ पे सारी चीज़ें क्लियर हो गई होगी। बाकी आपका कोई भी सवाल है तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं और ऑफिशियल वेबसाइट में जाके आप इसका विज्ञापन डाउनलोड करके एक बार स्वयं इसको रीड करें और जैसे इसकी ऑनलाइन आवेदन शुरू हो जाएँगे तो जो अभ्यर्थी इसके लिए एलिजिबल हैं ज़रूर इसके लिए अप्लाई करें। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए धन्यवाद।